2018 की ब्लॉकबस्टर फ़िल्मों की बात करें तो संजू से लेकर पद्मावत और ठग्स ऑफ़ हिंदुस्तान से लेकर पैडमैन तक सभी फ़िल्मों का बजट बहुत ज़्यादा हाई था। 100 करोड़ 150 करोड़ के बजट की फ़िल्में 200 करोड़ कमा रही हो तो क्या उसे ब्लॉकबस्टर की श्रेणी में रखा जाएगा? या फिर एक ऐसी फ़िल्म जो उसी साल रिलीज़ हुई हो, जो मात्र 6 करोड़ में बनी हो और 13 करोड़ कमा के गई हो, उस फ़िल्म को आप ब्लॉकबस्टर कहेंगे। जी हाँ, हमारे Hindi सिनेमा में जिस वक्त हॉरर फ़िल्मों का मज़ाक उड़ाया जाता था, ऐसे समय में Tumbbad एक ऐसी फ़िल्म रिलीज़ हुई जो लो प्रमोशन के कारण भले लोगों की निगाह में उतनी नहीं आ सकी, लेकिन जिस किसी ने इस फ़िल्म को देखा उसने इस फ़िल्म को Bollywood का टर्निंग पॉइंट बताया। बट अफसोस, सो कॉल्ड बड़े स्टार्स की घटिया फ़िल्मों के प्रमोशंस तले इस फ़िल्म को वो नहीं मिल पाया जिसकी ये हकदार थी। अब आपके पास मौका है दोबारा से उस पल को जीने का, उस पल को फील करने का, जब दोबारा से इस मास्टरपीस को आप थिएटर में बड़े पर्दे पर देख पाएँगे। आज इस फ़िल्म का ट्रेलर रिलीज़ हुआ है जिस पर हम चर्चा कर लेते हैं। फ़िल्म का नाम है Tumbbad. ज्यादातर भारतीय हॉरर फ़िल्में हँसी का पात्र ही रही हैं, कुछ एक्सेप्शंस छोड़ के, लेकिन Tumbbad ने हॉरर फ़िल्मों के मामले में Hindi सिनेमा का कद ऊँचा कर दिया है। कांतारा फ़िल्म से पहले Hindi फ़िल्म मेकर ने महाराष्ट्रियन पृष्ठभूमि पर एक ऐसी फ़िल्म का निर्माण किया था जिसमें महाराष्ट्र की वेशभूषा, वहां के बोलचाल, अंग्रेजों का समयकाल आदि को इतने खूबसूरत तरीके से पेश किया कि फ़िल्म के हर दृश्य से महाराष्ट्र की खुशबू आती थी। इसी कारण इस फ़िल्म को हॉरर जॉनर की फ़िल्म में नहीं बल्कि फोक हॉरर फ़िल्म के जॉनर में रखा जाता है। इस कहानी में हॉरर इंसिडेंट्स को इतने यूनिक वे में प्रेजेंट किया गया है कि एक बार को Hollywood हॉरर फिल्म्स भी इसके आगे फीकी लगने लगती है। फ़िल्म के लीड रोल्स में सोहम शाह हैं, जो हाल ही में महारानी web series से दोबारा से चर्चा में आए थे। इन दिनों पुरानी फ़िल्मों को री रिलीज करने का एक चलन शुरू हुआ है, लेकिन जितनी भी फ़िल्में री रिलीज हो रही हैं उनमें से Tumbbad ही एक ऐसी फ़िल्म है जिसे मैं देखने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। ट्रेलर की बात करें तो इसकी शुरुआत उस दृश्य से होती है जो फ़िल्म का टर्निंग पॉइंट है, यानी बारिश की शाम किले में हीरो का घुसना। इस दृश्य को देखकर फील होता है कि फ़िल्म कितनी सिनेमेटिक वे में शूट की गई है। पहले मास्टर शॉट में पूरा किला दिखाना जो ऑफकोर्स डरावना लगता है, और ठीक सेकंड क्लोज शॉट में वॉइस ओवर के माध्यम से फ़िल्म की थीम को बताना, ये अपने आप में बेहतरीन तरीका है जहां असल कहानी को बिना रिवील किए फ़िल्म की कहानी पर प्रकाश डाला जाता है। ये फ़िल्म दोबारा से रिलीज हो रही है और ये ट्रेलर भी उसी दोबारा से रिलीज होने का है। ऐसे में अगर आप ट्रेलर के वॉइस ओवर में बोले लाइंस को गौर से सुने तो यही कहूंगा कि बेहतरीन लिखे गए हैं। समय का पहिया लौट कर आता है, इस लाइन से फ़िल्म की असल कहानी भी रिलेट करती है और फ़िल्म री रिलीज हो रही है उस बारे में भी बताया जाता है।
समय का पहिया लौट कर आता है, यानी फिल्म दोबारा से रिलीज हो रही है और फिल्म की कहानी भी यही है जब हीरो लालच के चलते दोबारा से लौट कर उस किले में वापस आता है। छह साल बाद भी इस फिल्म का ट्रेलर उतना ही फ्रेश और यूनिक लग रहा है जैसे 2018 में ये लगा था। ट्रेलर में दिखाए गए हॉरर सीन्स इतने रियल लगते हैं कि ऐसा नहीं लगता मानो ये वीएफएक्स का यूज किया गया हो इसमें। मैं फिल्म के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि अगर आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो आपको अफसोस होगा कि मैंने फिल्म की कहानी सुनी क्यों। इसलिए आपके पास मौका है दोबारा से इस फिल्म को जीने का। ऑफ कोर्स इसे जीना ही कहूँगा। फिल्म थर्टींथ द फ्राइडे को रिलीज हो रही है। देखिए समय तारीख भी इस हॉरर फिल्म के लिए कितनी सूटेबल लग रही है। जाइए और फिल्म देखिए, आपको एक नए तरह का अनुभव जरूर होगा। Have a nice day.